तीन अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी होगी जिसे छः, नौ, बारह में से प्रत्येक से भाग देने पर प्रत्येक दशा में तीन शेष बचे। तो देखिए यहाँ पर एक बात बताना चाहूँगा, जब भी आपको पूछी जा रही है कि दी गई संख्या प्रत्येक से भाग देने पर यह पॉइंट आ रहा है, अब बड़ी से बड़ी छोटी छोटी वो तो हम बाद में देख लेंगे, लेकिन ये पॉइंट आ रहा है तो पहले काम स्टेप फर्स्ट आपको एलसीएम ज्ञात करना ही पड़ेगा। छः, नौ, बारह, इनका एलसीएम निकाल लेते हैं। तो छः के फैक्टर किए दो गुणा तीन आ गए, नौ के फैक्टर किए तीन गुणा तीन आ गए, बारह के फैक्टर किए। अब हमें क्या चाहिए, एलसीएम है, उस फैक्टर को लेंगे जो ज़्यादा से ज़्यादा बार आया हुआ है। तीन ज़्यादा से ज़्यादा बार कितना, दो बार आया हुआ है। दो ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बार आया हुआ है, दो बार आया हुआ है। इनका हमने गुणा किया, कितना आ गया, छत्तीस। ठीक है, ओके, आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए तीन अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो पहले तो हमें पता होना चाहिए कि भाई तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या होती कौन सी है। तो तीन अंकों की संख्या बड़ी से बड़ी है, यह रहती है आपकी, ठीक है, इससे बड़ी कोई तीन अंक की संख्या नहीं है। अब हमें क्या करना है, इन दी गई संख्याओं से इसको विभाजित में कन्वर्ट करना है। तो चेक करना है कि ये इन दी गई संख्याओं से विभाजित है या नहीं है। तो हम जो इन संख्याओं से विभाजित संख्या उससे इसको भाग देंगे तो ये हमें आसानी से पता लग जाएगा। तो ऐसा आ, कैसे करते हैं, देखिए यदि मैं छः से भाग दूंगा तो हो सकता है छः से विभाज्य बना दूं तो हो सकता है नौ से विभाज्य ना हो, नौ से विभाज्य बना दूँ तो बारह से विभाज्य ना हो। तो इसका समाधान क्या है, समाधान है कि ऐसी संख्या से हम इसको भाग करें जो कि इन तीनों से क्रमशः प्रत्येक से भाग देने पर विभाजित हो रही हो। और ऐसी संख्या हम किससे ज्ञात करते हैं, एलसीएम से, यानी इनका एलसीएम से हम इसको भाग करेंगे। ठीक है, और यहाँ पर छत्तीस का हम एक मल्टीपल ज्ञात कर लेंगे। देखिए छत्तीस का कोई भी मल्टीपल लेंगे हम तो वो दी गई संख्याओं से विभाज्य रहेगा ही रहेगा। चलिए कोई छत्तीस का मल्टीपल लेते हैं, तो उसको मल्टीपल में लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, छत्तीस से इनको भाग देना पड़ेगा।
ठीक है, भाग गया दो बार, बहत्तर माइनस किया, कितना आ गया? सात दो, ऊपर से हमने फिर हमने सत्तीस को गुणा किया किससे? आठ से, नौ संग आठ संग अड़तालीस, ठीक है, चार क्रिया आ गया, तीन आठ चौबीस और चार अट्ठाईस, इससे बड़ा आ रहा है मतलब भाग जाएगा सात बार, सात संग बयालीस, चार क्रिया आ गया इक्कीस और चार पच्चीस, फिर हमने इसको माइनस करना है, कितना आ रहा है आपका सात दो। यह जो शेषफल आया है ये यदि नहीं होता तो मतलब हमारी संख्या विभाज्य होती, तो यह शेषफल एक्स्ट्रा है तो हम क्या करेंगे, शेषफल को इसमें से घटा देंगे। ठीक है, तो इसको स्टेप फर्स्ट स्टेप समझेंगे तो step first, step second, step third में क्या करना है, दी गई संख्या में से शेषफल को घटा देना है। कितने शेष बचने चाहिए प्रत्येक दशा में? तीन शेष बचने चाहिए, तो फिर इस तीन को हम जोड़ देंगे। ठीक है, जो शेष बचना चाहिए उसको हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो वो आपका क्या आ जाएगा। देखिए सत्ताईस घटाने से हमारे पास ऐसी संख्या आएगी जो कि विभाज्य है, उसमें यदि तीन एक्स्ट्रा जोड़ देंगे तो हमें ऐसी संख्या मिल जाएगी जिसमें तीन आपका वो वापस जो है हमने एक्स्ट्रा जोड़ा वही सेंस आएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आसान है। तो यहाँ पे कितना आ रहा है आपका, यहाँ गया आपका सात, ठीक है, सात जाएगा तो दो आएगा, ये तीन जुड़ जाएगा, हो जाएगा पाँच, यहाँ आ गया सात, नौ सौ पिचहत्तर, ये आपका यहाँ पर उत्तर है। ओके, आसान है।